आज मैं राधा अष्टमी स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। राधा जी ने बहुत ही प्रिय है और फिर देख कर शायद समझ गया होगा, अगर नहीं समझ रहा हो तो चलो आगे देखो मैं ये की रेसिपी लाई हूँ जो राधा जी ने बहुत ज़्यादा प्रिय है। तो आटा देखो मैं ले ली हूँ अरबी। राधा जी ने बहुत ज़्यादा प्रिय अरबी और अरबी की सब्जी बनाऊंगा आज आपा। तो आधा के जी अरबी ली हूँ जिन्हें मैं बहुत अच्छे से धो ली हूँ। अब आपा इसमें छीलूंगा, इस तरह से छील लूँगा, सभी अरबी ना छील लूँगा, बहुत ही आसान है। इस तरह से पतली छिलकी हुआ है तो आराम से छील लूँगा और एक एक करके मैं सभी ना छील कर रख लूँगी। तो देखो मैं छील ली हूँ, इसमें भी रख दूँगी और इस तरह से सभी अरबी ना पा छील लूँगा। अरबी में बहुत गंदा हुआ उसके बाद आप फिर इसमें धोऊंगा। तो देखो मैं सभी ना छील ली हूँ और एक बार फिर से अच्छे से धो ली हूँ ताकि सारी गंदगी इसमें से निकल जावा। अब अरबी ना पर कट करूँगा तो मैं लंबी शेप में कट कर रही हूँ, इस तरह से काट रही हूँ। थे चाहो तो इसमें गोल शेप में भी काट सको हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। या मथुरा में वृंदावन में भी बहुत मिलेगी राधा अष्टमी के टाइम पर, बहुत ज़्यादा इसकी सेल है क्योंकि उठी ना या प्रसाद के रूप में खाया जावा है और बेचा जावा है। तो इस तरह से देखो मैं एक बाउल में एक कटोरी में सभी अरबी ना निकाल ली हूँ। अब इसमें मैं डालूँगी हाफ चम्मच नमक और हाफ चम्मच हल्दी डालूँगी। देख देखता होगा कि अरबी में बहुत लस्सोपन रहा, इससे लस्सोपन ख़त्म हो जावा। इसमें आप इस तरह से मिला दूंगा और एक घंटा के लिए छोड़ दूंगा। इसमें से कुछ पानी निकलोगो, वो लस्सो हुआ है उसमें फिर अपन निकाल कर फेंक दूंगा। तो अरबी में जो लस्सोपन हुआ ना वो ख़त्म हो जावा। तो बहुत अच्छी ट्रिक्स है, इसमें ज़रूर देखो। एक घंटा के लिए इसमें मैं ढक दूंगी और फिर थान दिखाऊंगी किस तरह से लस्सोपन बाहर निकल जावा अरबी से। तो देखो एक घंटा हो गया हुआ और काफ़ी अच्छी सा देखो बहुत सारा पानी जिनको निकला ना, ये लस्सो है अरबी को, ये निकल जावा है और अपन अलग कर लूँगा अरबी सा ये लस्सा ना। अब देखो अपन गैस के पास आ गया, एक कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ लगभग तीन से चार चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ। आटा से आप सरसों तेल यूज़ नहीं करूँगा। तो देखो आटा मैं लस्सा ना निकाल ली हूँ पानी ना, और सरसों तेल यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि प्रसाद के लिए बना रहा, राधा जी के लिए बना रहा। तो आटे से मस्त के तो मूंगफली तेल डालो के तो शुद्ध घी डालो। तो आटा मैं शुद्ध घी डाली हूँ और अरबी ना डाल दी हूँ। अरबी ना आप क्रिस्पी होना तक फ्राई करूँगा, लाल लाल कर लूँगा ऊपर से और अंदर से देखिए पक भी जावा। जैन जैन क्रिस्पी होगी ना अंदर से पकते भी जावा। अरबी बहुत जल्दी पक जावा, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैन जैन आप इसमें फ्राई करेंगे काफ़ी अच्छे से पक कर रेडी हो जावा। तो तीन से चार मिनट के लिए इसमें मैं फ्राई करूँगी और देखिए कितनी क्रिस्पी हो जाओगी, देख कर पता चल जाओगे ये अच्छी सब क्रिस्पी हो चुकी है। मैं थाना सामने से दिखाऊंगी कि देख कर कहीं पता चल रहा है कि ये क्रिस्पी है, एकदम लाल लाल हो जाओगी देखने में। तो ये देखो काफ़ी क्रिस्पी हो चुकी है ना, इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है। तो आप इसमें प्लेट में निकाल लूँगा, सारी अरबी ना आप प्लेट में अच्छे से निकाल लूँगा।
अब फिर से देखो मैं उसी तेल में थोड़ा सा तेल और मिला दी हूँ और दो चम्मच तेल है यो। अब इसमें मैं डाल दी हाफ़ चम्मच जीरा और हाफ़ चम्मच अजवाइन डालूँगा। अरबी की सब्ज़ी में अजवाइन बहुत ज़्यादा फ्लेवर करा है तो अजवाइन ज़रूर डालो, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। और सब्जी है इसलिए मैं हींग नहीं डाल रही क्योंकि प्रसाद के लिए बना रहा नहीं सब्जी में, नहीं तो हींग भी डाल सको थे। अब अठा मैं डाल दी हूँ नमक हाफ वन बाई फोर चम्मच, वन बाई फोर चम्मच मैं गोलकी डाली हूँ और वन बाई फोर चम्मच अठा मैं लाल मिर्च डाली हूँ। चूँकि आप भोग के लिए बना रहा है इसलिए इसमें मैं ज़्यादा झाल नहीं बना रही हूँ, थोड़ा कम झाल रखांगा। और एक हरी मिर्ची इसमें आप फ्लेवर के लिए कटिंग कर कर लंबी शेप में डाल दूँगा। तो देखो सिर्फ एक हरी मिर्च है, बिना झाल की है, उतनी झाल नहीं है इसमें, इसमें मैं डाल दी हूँ खाली फ्लेवर के लिए और अच्छी से इसमें मिला लूँगा। अब देखो सारा मसाला मिल गया। मैं ली हूँ दही, 200 ग्राम दही है जिसमें मैं ग्राइंडर जार में डाल दूँगी और इसमें पीस लूँगी, मतलब हल्की सी थर्टी सेकेंड के लिए आप इसमें चला लूँगा, जिससे कि होगा स्मूथ सी दही हो जाओगी, पीस का चिकनी दही हो जाओगी। चिकनी दही ही डालना चाहिए जिससे काफ़ी अच्छी लगा सब्जी, फटी फटी को नहीं बना। तो ग्राइंडर जार में चला कर डालो या छलनी में छान लो दही ना, उसके बाद डालो। अब कंटिन्यू आप इसमें लो फ्लेम में रखते हुए इसे चलाते रहूँगा दही, नहीं तो फट जाओगी। तो देखिए बहुत बार दही फट जावा, तो लो फ्लेम में लगाते रखते हुए इसमें कंटिन्यू चलाते रहना चाहिए जिससे दही फटक होनी। आप कढ़ी भी बनावा तो यही सिस्टम से बनावा है, चलाते रहना चाहिए जब तक उसमें एक उबाल नहीं आवा तब तक कंटिन्यू चलाते रहना चाहिए जिससे फटक होनी दही। तो इस तरह से मैं कंटिन्यू चला रही हूँ। देखो इसमें उबाल आना चालू हो गई है। अब मैं दो से तीन मिनट के लिए इसमें ढक कर रख दूँगी ताकि अंदर तक और अच्छी सा पक जाओ। तो देखो दो से तीन मिनट हो गया है और मेरी अरबी काफ़ी अच्छी सा पक चुकी है, सीज चुकी है, टूटना लग जा रही है आराम से। देखो इस तरह से, तो इस तरह से अपनी सब्जी बनकर तैयार है। राधा जी को भोग बनकर तैयार है। राधा जी की प्रिय सब्जी है। तो मैं एक बाउल में इसमें सर्व कर ली हूँ और कुछ धनिया की पत्ती सा, थोड़ी सी धनिया की पत्ती सा इसमें मैं सर्व करूँगी। तो देखने में भी सुंदर लग रही है और काफ़ी स्वादिष्ट बनी है। बहुत कम मसाला में आप इसमें बनाया है, पर धनिया पाउडर वगैरह नहीं डाला, बिना अदरक लहसुन प्याज की चीज़ सब्जी है। तो ज़रूर ट्राई करो, खाना में बहुत अच्छी लगेगी और बहुत टेस्टी है। राधा अष्टमी आ चुकी है। अगर थे मेरा चैनल में नया हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो।